Hey everyone, welcome to Twins Mumma. मैं हूं Madhu और आज आपसे बात करने वाली हूं about redflags for exercise in pregnancy. Research studies के अनुसार ये पाया गया है कि 20 से 25 मिनट का डेली exercise pregnancy के दौरान बहुत सही रहता है, एक गर्भवती महिला के हेल्थ के लिए भी और उनके होने वाले बच्चे के लिए भी। हालांकि कुछ redflags होते हैं जब exercise बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए, जैसे कि किसी भी तरीके का वजाइनल ब्लीडिंग, ये मिसकैरेज का एक साइन हो सकता है या फिर प्री टर्म लेबर का। सिर चकराना या फिर सिर में बहुत ज़्यादा दर्द होना, सीने में दर्द होना, सांस फूलना, ऐसी असुविधाओं में भी exercise नहीं करना चाहिए। अगर एक महिला को चलने में ही परेशानी हो तो ऐसे में भी exercise करना कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। काफ मसल में अगर उनको बहुत ज़्यादा दर्द हो या सूजन हो, हो सकता है कि ये, अ, डीप वेन थ्रोम्बोसिस या फिर ब्लड क्लॉट की एक निशानी हो। ऐसे केसेस में भी exercise खुद से नहीं करना चाहिए, हो सकता है आपके लिए ये डेंजरस हो। एक Physiotherapist और अपने ओबीजी एक्सपर्ट की सलाह लेने के बाद ही आप exercise कर सकते हैं। वक्त से पहले अगर आपको लेबर पेन हो रहा है, ऐसे में भी अगर आप exercise कर रहे थे तो आपको अब आगे नहीं करना चाहिए। गर्भस्थ शिशु का अगर मूवमेंट कम हो जाए, ये भी एक रेड फ्लैग होता है exercise के लिए। पानी की थैली अगर फट जाए, इसके आगे भी आपको किसी भी तरीके का exercise नहीं करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा कि कब आपको exercise नहीं करना चाहिए या अगर आप कर रहे थे तो exercise को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। Otherwise in a low risk pregnancy, पूरी pregnancy के दौरान low intensity exercise under the supervision of a Physiotherapist and after permission from your doctor आपको करते रहना चाहिए। See you again with another informative video. Till then, take good care.